दोस्तों, कान की एक छोटी सी समस्या आपको बहरा कर सकती है और हियरिंग लॉस का जो एक मुख्य कारण है वो होता है कान के अंदर फंगल इन्फेक्शन का हो जाना। इस बीमारी को कहा जाता है ओटोमाइकोसिस। तो आज हम इस वीडियो में यही बात करने वाले हैं कि ओटोमाइकोसिस या कान के अंदर जो फंगस होता है उसके लक्षण क्या होते हैं, सिम्टम्स क्या होते हैं, इसके कारण क्या-क्या होते हैं और आप कैसे अपने आप को इस बीमारी से बचा सकते हैं कि आपके कान के अंदर फंगस ग्रो ना हो और ट्रीटमेंट का सबसे अच्छा ऑप्शन क्या अवेलेबल है। तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में आखिर तक, हम थोड़ा डिटेल में ओटोमाइकोसिस के बारे में बात कर लेते हैं। बहुत सारे लोग नहाते समय अपने कानों को साफ करने की कोशिश करते हैं, कान पे ऐसे कर करके पानी मारते हैं, छींटा देते हैं, उससे भी कान के अंदर पानी चला जाता है, जो फंगल इन्फेक्शन का कान के अंदर मुख्य कारण होता है। उसके अलावा बरसात के मौसम में नमी जब ज़्यादा होती है गर्मी के दिनों में हवा के अंदर, वो भी एक इन्फेक्शन का कारण बन सकती है। और बहुत बार आप एयरबड लेके कान की जब सफाई करते हैं तो आपको नहीं पता होता कि हो सकता है उस ईयरबड में कोई नमी हो या उस पर फंगस के पार्टिकल्स लगे हों, ये भी फंगल इन्फेक्शन का कारण बन सकते हैं। इसके लक्षण क्या होते हैं दोस्तों? शुरुआती लक्षणों में कान में भारीपन, हल्का फुल्का दर्द, कान के अंदर से पानी जैसा रिसाव होना, कान के अंदर कुछ भरा हुआ महसूस होना और बाद के दिनों में बहुत तेज कान के अंदर दर्द होना और अगर कोई सेकेंडरी इन्फेक्शन या बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है तो कान के अंदर एक डिस्चार्ज भी आना शुरू होता है। अगर वो सेकेंडरी इन्फेक्शन होगा या बैक्टीरियल इन्फेक्शन होगा तो ये डिस्चार्ज बदबूदार होगा। अगर ये पानी जैसा डिस्चार्ज होता है तो फिर प्योरली ये आपका कान का फंगल इन्फेक्शन है। जनरली जो कान का फंगल इन्फेक्शन है वो एक ही कान में होता है, लेकिन ये दोनों कानों में भी हो सकता है। तो अगर आपको इस तरह के लक्षण आते हैं तो बिना देर किए आपको अपने ईएनटी सर्जन या ईएनटी doctor से सलाह मशवरा ले लेना चाहिए, क्योंकि ये जो इन्फेक्शन है, जो कान की बाहरी नली है, जो एक्सटर्नल ईयर है, उसका इन्फेक्शन होता है। मगर ये इन्फेक्शन अगर लंबे दिनों तक चला जाए, ये इन्फेक्शन और ज़्यादा अंदर तक फैल जाए तो आपके कान के पर्दे को भी नुकसान पहुंचा सकता है और फिर ये हियरिंग लॉस या बहरेपन का कारण भी बन सकता है। अब बात कर लेते हैं कि इसका ट्रीटमेंट क्या हो सकता है, इसका इलाज क्या है। तो इलाज के लिए अपने आप से बिल्कुल भी इसको बाहर निकालने की कोशिश ना करें, क्योंकि बहुत बार जब आप ईयरबड से या किसी बाहरी चीज से इस फंगस को बाहर निकालने की कोशिश करते हैं तो फंगस तो निकल आता है, मगर कई बार आप अपने कान को इंजर्ड कर लेते हैं, जिससे दूसरे जो नुकसान है कान के वो होने का डर और ज़्यादा बढ़ जाता है। तो खुद से कोशिश ना करें, आप अपने doctor के पास जाएं। doctor जो है आपके कान की सफाई करता है, इस फंगस को बाहर निकालता है और साथ ही साथ कुछ दवाइयां और कुछ ईयर ड्रॉप्स भी डालने के लिए आपको मशवरा देता है। ये ध्यान रखें कि कुछ दिन की दवाई से आपके सिम्टम्स चले जाते हैं, लेकिन अगर आपने इलाज बीच में बंद कर दिया तो ये फंगल इन्फेक्शन वापस आ सकता है, जो बहुत खतरनाक हो सकता है, फिर शायद ठीक होना मुश्किल हो। एक बार पूरा कोर्स कर लें, इलाज कर लें और फिर उसके बाद अपने doctor से चेकअप जरूर कराएं कि फिर से ये इन्फेक्शन ना हो और आपका इलाज पूरी तरीके से हो जाए। अब बात कर लेते हैं कि इससे बचाव क्या होना चाहिए या इलाज के समय में किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। सबसे ज़रूरी है कि आप डॉक्टर की सलाह मशवरे से ही जो दवाइयाँ दी हैं या ईयर ड्रॉप्स दी हैं वो डालें, क्योंकि फंगल इन्फेक्शन का एक बड़ा कारण होता है स्टेरॉइड्स का यूजेस भी। बहुत सारे कान की जो ड्रॉप्स होती हैं उनके अंदर स्टेरॉइड्स होते हैं। अगर आपने गलती से स्टेरॉइड्स डाल लिए तो फिर ये आपके फंगल इन्फेक्शन को और भी तेजी से बढ़ाएंगे और दिक्कत ज़्यादा बढ़ जाएगी। दूसरा, कान को आप खुद से सफाई ना करें, गीली ईयरबड बिल्कुल ना डालें, कान के अंदर पानी ना जाने दें, कान को नमी होने से बचाएं। और आप जब नहाने जाते हैं या जब आप खास तौर से स्विमिंग के लिए जाते हैं तो उस समय ईयर प्लग्स का यूज करें। और अगर जब आप नहाने जाते हैं तो कान पे रुई लगा लें। कान पे रुई लगाने का सबसे अच्छा तरीका होता है कि जो रुई आप लगाएंगे उसको नारियल या सरसों के तेल में हल्का सा गीला कर लें और उसको अच्छे से कान पे लगा लें दोनों कानों पे, जिससे कि आपके कान के अंदर पानी बिल्कुल भी ना जाए। नहाने के बाद कान को अच्छे से सुखा लें, ड्राई कर लें, टॉवल से कपड़े से साफ कर लें। आप हेयर ड्रायर का भी यूज कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें कि इसको बहुत दूर से ही इस्तेमाल करें, कान के ऊपर ज़्यादा प्रेशर ना डालें या उतना तेज़ ना करें कि आपकी स्किन जल जाए। तो ये आपको सावधानी बरतने की ज़रूरत है। इस प्रकार से आप देखेंगे कि इस खतरनाक बीमारी से अपने आप को बचा लेंगे और ये बीमारी आपको दोबारा से नहीं होगी। तो अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो, ये वीडियो पसंद आया हो तो उसको लाइक ज़रूर कर लेना, शेयर भी कर लेना और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा लेना, सो that इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको मिलते रहे। थैंक यू, धन्यवाद।